Linear transformation के बारे में अभी डिस्कशन करने वाले हैं। लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन जैसे कि आप लोगों को पता है कि फ़ंक्शन को हम कैसे लिखते हैं? F from A to B A से बी तो इसका मतलब ये होता है कि फ़ंक्शन ए के मेंबर को बी में ट्रांसफ़र करेगा या भेजेगा। तो सिमिलरली यहाँ हमारे पास फ़ंक्शन की जगह होगा ट्रांसफॉर्मेशन टी और U and A and B की जगह हमारे पास दो वेक्टर स्पेसिस होंगे। एक है सपोज़ यू दूसरा है वी तो इसको हम क्या बोलेंगे? T is a transformation from U to V यहाँ you and we दोनों वेक्टर स्पेसिस है, ठीक है? और ऑब्वियसली वेक्टर स्पेस है तो इसके पास भी टेन प्रॉपर्टीज़ होगी, इसके पास भी टेन प्रॉपर्टीज़ होगी, है ना? और दोनों के इंडिविजुअल ऑपरेशंस भी हो सकते हैं। अभी फ़ंक्शन की जगह हम जस्ट ट्रांसफॉर्मेशन लिख रहे हैं। अब यही ट्रांसफॉर्मेशन को लीनियर हम कब बोलेंगे? अगर ये ट्रांसफॉर्मेशन टी दो प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करता है तो उसको हम लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन बोलेंगे। अब वो दो प्रॉपर्टी क्या है? सो फ़र्स्ट प्रॉपर्टी ये है कि T of U plus V is equal to T of U plus T of V होना चाहिए। ठीक है? बट याद रहे कि यहाँ हम जो इनपुट करने वाले हैं वेक्टर ये ऑलवेज डोमेन में से होना चाहिए। जैसे कि हमें पता है, इसको हम डोमेन बोलते हैं। जब फ़ंक्शन डिफाइन करते हैं ना तो ये सेट को हम क्या बोलते हैं? डोमेन डोमेन सेट और इसको हम क्या बोलते हैं? कोडोमेन सेट कोडोमेन सेट ठीक है ना? तो जब भी हम इनपुट करेंगे डोमेन में से लेंगे। तो सिमिलरली यहाँ भी जब भी हम ट्रांसफॉर्मेशन लिखेंगे ना तो कोई भी प्रॉपर्टी के लिए जो हम इनपुट वेक्टर्स लेंगे ऑलवेज फ़र्स्ट वेक्टर स्पेस है, उसमें से लेंगे डोमेन वेक्टर स्पेस में से, ठीक है? सो यहाँ you and we हम कहाँ से लेंगे? यू में से यू वेक्टर स्पेस में से, ठीक है? एंड सेकंड प्रॉपर्टी ये है कि T of k into U is same as k times T of U again U हम यहाँ इनपुट कर रहे हैं, इसलिए यू हमारा कहाँ होगा? कैपिटल यू में से। और k is any scalar k क्या है? जस्ट अ नंबर ठीक है? अगर ये दोनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है इफ़ ये दोनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है देन टी को हम क्या बोलेंगे? T is called linear transformation ठीक है? ओके अब मान लेते हैं फॉर एग्जांपल मान लो हमारे पास है T from R two to R two Defined by T of x y is equal to y x. तो यहाँ एग्जांपल के तौर पर मैं क्या ले रहा हूँ कि are to के are to के मेंबर are to में ही ट्रांसफ़र हो रहे हैं, बस जस्ट हो क्या रहा है, अगर हम इनपुट एक्स एंड वाई दे रहे हैं तो आउटपुट में कोऑर्डिनेट्स चेंज हो रहे हैं। एक्स कोऑर्डिनेट है वो वाई हो जाएगा, वाई है वो एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं क्या ये लीनियर होगा या नहीं। सो, सबसे पहले हमें क्या करना है, डोमेन में से दो मेंबर्स निकालने हैं ना, यू एंड नाम वी नाम दे देंगे। सो, मान लो यू है हमारा एक्स वन वाई वन, क्योंकि यहाँ हमारा डोमेन are to है इसलिए हमें इसमें से ही दो मेंबर निकालने पड़ेंगे, ठीक है। सो, एक member x one y one ले लेते हैं, दूसरा मेंबर सपोज we को लेते हैं एक्स टू वाई टू, ठीक है। ये दोनों किसके मेंबर है, are to के डोमेन के मेंबर है। और हमें पता है एक और स्केलर की हमें जरूरत पड़ेगी, so k belongs to R scalar, ठीक है। सो फर्स्ट प्रॉपर्टी के लिए हमें क्या करना है, फर्स्ट प्रॉपर्टी के लिए T of u plus v है ना, और यहाँ ऑपरेशंस दिए नहीं है तो स्टैंडर्ड ऑपरेशन ही होगा, मतलब एडिशन भी हम स्टैंडर्ड तरीके से करेंगे और मल्टीप्लिकेशन भी स्टैंडर्ड तरीके से करेंगे। So T of u plus v का मतलब क्या हो जाएगा, टी ऑफ, अब यू भी है हमारे पास वी भी है, so x one y one that is our u, ये हमारा यू है, और वी का मतलब है एक्स टू वाई टू, ठीक है। अब एडिशन कैसे करना है, नॉर्मल स्टैंडर्ड तरीके से, एक्स कोऑर्डिनेट के साथ एडिशन एक्स का ही होगा, so x one plus x two, और वाई के साथ वाई का एडिशन होगा, so y one plus y two, ठीक है। अब हम ट्रांसफॉर्मेशन अप्लाई करेंगे। अभी हमारा ये है एक्स कोऑर्डिनेट, ये है हमारा वाई कोऑर्डिनेट। अब डेफिनेशन के हिसाब से जाओ तो ट्रांसफॉर्मेशन क्या चेंज करता है कि अगर हम एक्स एंड वाई इनपुट करेंगे तो आउटपुट में इंटरचेंज हो जाएगा, यानी कि जो वाई कोऑर्डिनेट है वो एक्स बन जाएगा, एक्स है वो वाई बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ भी ऐसा ही होगा, ये जो वाई कोऑर्डिनेट है वो एक्स कोऑर्डिनेट बन जाएगा, आगे आ जाएगा इन शॉर्ट, एंड जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो पीछे चले जाएगा, यानी कि x one plus x two. तो ये है हमारा T of u plus v का सिंप्लीफाइड आंसर। इसको इक्वेशन वन दे देते हैं, ठीक है। अब अनदर साइड, दूसरी साइड प्रूफ करते हैं। प्रॉपर्टी की दूसरी साइड क्या है, T of u plus T of v, ठीक है। सो नेक्स्ट हम T of u plus T of v calculate कर लेते हैं। ओके, सो ओके, हम पहले क्या करेंगे, you and we की वैल्यू इनपुट करेंगे। सो टी ऑफ यू का मतलब है हमारा x one y one, x one y one plus T of v का मतलब है हमारा x two y two, x two y two, ठीक है। अब डेफिनेशन अप्लाई करें तो डेफिनेशन के हिसाब से क्या हो रहा है, वाई कोऑर्डिनेट आगे आ जाएगा, एक्स कोऑर्डिनेट पीछे चले जाएगा। So y one comma x one होगा इसका, और यहाँ भी सेम वाई कोऑर्डिनेट आगे आ जाएगा और एक्स कोऑर्डिनेट पीछे चला जाएगा। अगेन एडिशन करना है, सो एडिशन नॉर्मल तरीके से ही करेंगे।
फ़र्स्ट कोऑर्डिनेट का एडिशन फ़र्स्ट कोऑर्डिनेट के साथ तो y one plus y two हो जाएगा। Y one plus y two x का एडिशन एक्स के साथ so x one plus x two ठीक है? सो ये हो गया सिंप्लीफाइड फॉर्म इसको नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर टू अब equation number one and two से क्लियर है कि दोनों सेम है। इसका मतलब ये हुआ कि ये क्वांटिटी भी सेम ही है। Therefore from equation number one and two we can say that t of u plus v is same as t of u plus t of v. ठीक है तो ये फ़र्स्ट प्रॉपर्टी प्रूफ हो गई। अगर आ, हाँ अभी सेकंड भी प्रूफ करनी पड़ेगी अगर सेकंड भी सेटिस्फाई हो रही है तो फिर हम बोल सकते हैं कि यस ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है है ना? सो चलो सेकंड दिखा देते हैं। सो फॉर सेकंड प्रॉपर्टी हमें क्या दिखाना है? प्रॉपर्टी याद ही होगी। T of k u equal to k into T of u दिखाना है, ठीक है? सो हम लेफ़्ट साइड से स्टार्ट कर रहे हैं। So T of k into u पहले हम यू की वैल्यू डाल देते हैं। यू क्या है हमारा? एक्स वन वाई वन ना? So T of k into x one y one अब पहले हमें यहाँ मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा तो के का मल्टीप्लिकेशन दोनों कोऑर्डिनेट्स के साथ होगा। So T of k x one k y one ठीक है? अब हम ट्रांसफॉर्मेशन की डेफिनेशन अप्लाई करें तो ट्रांसफॉर्मेशन क्या बोल रहा है कि वाई कोऑर्डिनेट एक्स पे आ जाएगा, एक्स वाई पे चला जाएगा। So k y one k x one ठीक है? इसको बोल देते हैं इक्वेशन नंबर वन। अब हमें क्या करना है? Next side so right hand side यानी कि k into T of u calculate कर लेते हैं, ठीक है? सो के तो के ही रहेगा बट टी ऑफ़ you की जगह रख देते हैं एक्स वन वाई वन। अब डेफिनेशन अप्लाई करो सो के तो वही रहेगा बट टी की डेफिनेशन क्या है? वाई कोऑर्डिनेट है वो एक्स पे आ जाएगा और एक्स कोऑर्डिनेट है वो वाई पे चला जाएगा, है ना? ओके अब मल्टीप्लिकेशन करना है नॉर्मल तरीके से। सो के है वो दोनों के साथ मल्टीप्लाई होगा। So k y one k x one simplify हो गया, इसको इक्वेशन नंबर टू नाम दे देते हैं। अब यहाँ से क्लियरली हम देख सकते हैं कि equation number one and two दोनों सेम है। इसका मतलब ये हुआ कि T of k u is same as k into T of u ये तो हमारी सेकंड प्रॉपर्टी है ना। So second property also satisfies that means T from या जस्ट लिखने की ज़रूरत नहीं है T is a linear transformation T is a linear transformation.
That's it, done. ठीक है, तो मेन चेंजेस यहाँ क्या क्या हो सकता है ये आपको देखना है कि यहाँ जो एग्जांपल दिया है R two to R two, तो ऑब्वियसली are to का मेंबर यानी कि एक्स वाई हम इनपुट कर रहे हैं और आउटपुट भी आई टू का are to का ही मेंबर मिल रहा है, बट चेंज होगा, कुछ ना कुछ चेंज होगा। ठीक है, बट जो चेंज होगा वो दे देंगे, हमें कुछ नहीं देखना है, हमें जस्ट ये जो डेफिनेशन दी है उसको स्टिक ही रहना है, स्ट्रिक्टली इसको फॉलो करना है। ठीक है, कई बार क्या होता है are to के, are to का मेंबर ट्रांसफर होकर आर थ्री में भी जा सकता है, बट वो कैसे जाएगा वो तो आपको दे देंगे, हमें जस्ट ये दोनों प्रॉपर्टी में थ्रू आउट बस यही डेफिनेशन यूज़ करनी है। ठीक है, तो ऐसे ही हम आ, कोई भी एग्जाम्पल आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है या नहीं। ठीक है, ओके, तो ऐसे ही कुछ सम्स आप प्रैक्टिस कर लेना, और अगर कोई डाउट आ रहा है तो आप कमेंट में रिप्लाई कर सकते हो, कोई स्पेसिफिक एग्जांपल में डाउट है तो। ठीक है, अगर आप कमेंट में कोई एग्जांपल दे रहे हैं तो मैं उसका भी सॉल्यूशन करके पोस्ट कर दूंगा। Okay, done.